Hello friends, VK competition में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको UPSC जीएस फर्स्ट के सिलेबस के बारे में बताऊंगा, तो बिना देर किए चलते हैं सीधे सिलेबस पर। सामान्य अध्ययन फर्स्ट का पेपर 250 नंबर का ये पेपर है UPSC का। इसका मेन मोटो है भारतीय विरासत और संस्कृति, विश्व का इतिहास, भूगोल और समाज। भारतीय विरासत यानी विरासत के बारे में, संस्कृति के बारे में, भारत और विश्व का इतिहास, उसका भूगोल और समाज। एक एक पॉइंट पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले नंबर टॉपिक में है भारतीय संस्कृति। भारतीय संस्कृति में प्राचीन काल से लेकर आधुनिक काल तक जो कला के रूप हैं, साहित्य के रूप हैं और वास्तुकला, मतलब कि आपको क्या पढ़ना है भारतीय संस्कृति में प्राचीन काल से लेकर आधुनिक काल तक जो भी कला के रूप हैं, जो जो साहित्य लिखे गए हैं और जो जो वास्तुकला का निर्माण हुआ है, उनके बारे में आपको पढ़ना है। दूसरा टॉपिक है आधुनिक भारतीय इतिहास। आपको मॉडर्न हिस्ट्री पढ़नी है, इंडियन मॉडर्न हिस्ट्री, जो 18वीं सदी के मध्य से स्टार्ट हुई है। 18वीं सदी के मध्य से स्टार्ट हुई है। इसमें आपको क्या क्या पढ़ना, 18वीं सदी से मध्य से स्टार्ट हुई है, उसमें महत्वपूर्ण जो जो घटनाएं हों उन घटनाओं को पढ़ना है। साथ ही उस टाइम जो महत्वपूर्ण व्यक्ति थे उनका व्यक्तित्व पढ़ना है और उनसे संबंधित विषय पढ़ने, यानी कि सिर्फ आपको पूरा इंडियन हिस्ट्री ना पढ़ के सिर्फ मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री पढ़नी है अठारहवीं सदी के मध्य से लेकर, उसमें जो जो घटना है उन घटनाओं के बारे में, व्यक्तित्व के बारे में और विषय के बारे में। फिर आते हैं स्वतंत्रता संग्राम। जो स्वतंत्रता संग्राम भारत देश में हुआ था वो कितने चरणों में हुआ था, कौन-कौन व्यक्ति थे जिनने स्वतंत्रता संग्राम में अपना योगदान दिया, उनके बारे में आपको पढ़ना है। फिर स्वतंत्रता मिलने के पश्चात भारत का एकीकरण कैसे हुआ, भारत का पुनर्गठन कैसे हुआ, इसके बारे में आपको देखना है। वर्ल्ड हिस्ट्री में आपको 18वीं सदी की जो जो घटनाएं हुई थी, जैसे औद्योगिक क्रांति, रूसी क्रांति, ये सब चीज़ें, तो इन चीज़ों को आपको देखना। विश्व युद्ध के बारे में तो विश्व इतिहास में सिर्फ आपको 18वीं सदी की घटनाएं देखना है। उसके बाद भारतीय समाज की बात करें तो भारतीय समाज की विशेषताएं क्या हैं, विविधता, भारत की जो विविधता है समाज में उनको देखना है आपको। महिला के बारे में देखना है कि महिला की भूमिका क्या है, महिला का संगठन कैसे होता है। जनसंख्या के बारे में देखना है कि जनसंख्या वृद्धि हो रही है उसके कारण क्या है, इनके बारे में।
गरीबी के बारे में देखना है भारत की, विकासात्मक विषय देखना है, मतलब कि विकास से संबंधित विषय, शहरीकरण के बारे में देखना है आपको कि शहरों के में पलायन हो रहा है, उससे समस्याएं क्या क्या आ रही हैं और उनका रक्षा कैसे की जाए, मतलब कि इससे कैसे उभरा जाए, इन चीज़ों को आपको देखना है। साथ में भूमंडलीकरण का प्रभाव देखना है, समाज पर भूमंडलीकरण का प्रभाव क्या है, सामाजिक सशक्तिकरण देखना आपको कि समाज सशक्त कैसे बनेगा, संप्रदायवाद और क्षेत्रवाद और धर्मनिरपेक्षता ये क्या है, संप्रदायवाद, क्षेत्रवाद, धर्मनिरपेक्षता की परिभाषा देखना आपको। इसके बाद विश्व भूगोल की बात करें तो विश्व भूगोल की विशेषताएं देखना आपको, भूगोल की प्राकृतिक जो संसाधन है उनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हुआ है इसके बारे में देखना आपको। प्राथमिक, द्वितीय एवं तृतीय क्षेत्र के उद्योग हैं, इनके लिए जिम्मेदार कारक कौन है, ये वर्ल्ड में देखना आपको, वर्ल्ड में और इंडिया दोनों में। प्राथमिक, द्वितीय एवं तृतीय क्षेत्र के उद्योग, उसके जिम्मेदार कारक। भूभौतिकीय घटनाएं कौन सी हुई हैं, जैसे भूकंप, सुनामी, चक्रवात, ज्वालामुखी विस्फोट, इन सब के बारे में देखना है। भूगोलीय विशेषताएं देखनी है आपको इनकी, उनके स्थान देखने, मतलब कि ये भूगोलीय विशेषता कहाँ कहाँ हो रही है, उनके स्थान, वनस्पति प्राणी जगत में क्या परिवर्तन हो रहा है, उसका क्या प्रभाव पड़ रहा है, इतनी चीजें आपको देखना है जीएस फर्स्ट में। ये है पूरा सिलेबस, आप थोड़ा थोड़ा वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो और ऐसी वीडियो इंटरेस्टिंग और जान नॉलेजफुल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.